स्टॉक की जो क्लोजिंग हुई है साथ सो ग्यार रोपे के आसपास स्टॉक में अभी भी एक अच्छी मोमेंटम जा रही है अपसाइट की तरफ तो इसमें एक पाइक कॉल की संभावना दिख रही है मुझे ऐसा लगते है कि इसमें एक पोडिशनल व्यू बनाया जा सकता है इसमें आप देख सकते हैं इसके पहले एक डवलू पैटन बना था यहां से एक प्रिकाउट हुआ स्टॉक में एक अपसाइड आने के बाद थोड़ा से करेक्शन में इस स्टॉक नीचा आया फिर इस के बाद एक अपसाइड अब इस स्टॉक में एक नया पैटन जनरेट हो रहा है यहां पर आप देख सकते हैं यह कप जैसा पैटन बन रहा है फिर उसके बाद इसका एक हैंडल जैसा कप आपने देखा होगा उसका एक हैंडल बनता है यहां से फिर हैंडल बनने के बाद इन सबसे यह स्टॉक सबसे बेटर स्टॉक नजर आता है मुझे 755 का एक पहला टार्गेट दिकाई दिये सकता है और 52 वीक हाई जो उसका है 774 वो ब्रेक होता हुआ नजर आ रहा है इन दी शॉर्ट टाइम पीरिड यह से स्टॉक में अकर कोई भी स्टॉप लॉस रखना है तो एक स्टॉक स्टॉप लॉस 695-694 के आसपास का रखा जा सकता है और एक अच्छी पोजीशन बनाई जा सकती वी आईपी इंडस्ट्री में तो एक एजुकेशनल परपस के लिए वीडियो बनाए जया था था थैंक यू सो मच